हेलो एवरीवन, स्वागत है एक बार फिर आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज अपन पढ़ने जा रहे हैं मिश्र धातु के बारे में। मिश्र धातु क्या होता है, लिखिए। किसी धातु का किसी अन्य धातु या अधातु के साथ मिश्रण मिश्र धातु कहलाता है। अब आप बात करेंगे, या तो एक मिक्सचर है तो इस मिक्सचर में प्रॉपर्टी अर्थात गुण किसकी आएंगी, तो लिखिए। मिश्र धातु के गुण उसके घटकों के गुण से भिन्न होते हैं जिनसे मिलकर यह मिश्र धातु बनी होती है। अर्थात कहने का मतलब ये है कि जैसे आप पहले परिभाषा आपने क्या बोली कि जब किसी धातु में या तो किसी धातु को या अन्य अधातु को मिलाया जाता है तो क्या बनता है, हमारे पास एक मिश्र धातु तैयार होती है। तो अब बात आती है मिश्र धातु की प्रॉपर्टी अर्थात गुण किस पे निर्भर करेगा, मिलाए गए धातु पे अधातु पे। तो यह जो बन के आता है ना वह एक प्रॉपर अलग होता है, इसके गुण उन पे कोई पे निर्भर नहीं करते हैं, एक नए गुण ही उसमें उभर कर आते हैं। ठीक है, तो यह हम आज अपन पढ़ेंगे मिश्र धातु व उनके उपयोग। आज का हमारा टॉपिक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। ठीक है, इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। सबसे पहले आते हैं अपन पीतल। देखो आपके दिमाग में पीतल के बात आते ही सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आता है, सबसे पहले आपके दिमाग में आया कि पीतल का उपयोग क्यों किया जाता है, बर्तन बनाने में किया जाता है। पीतल का उपयोग बर्तन बनाने में किया जाता है। तो कई चीज़ों को अपन ऐसे ही याद करेंगे नॉर्मल भाषा में, सबको अच्छी तरह याद रहेगा। तो लिखिए, पीतल के घटक हैं। पीतल क्या है, एक मिश्र धातु है। पीतल क्या है, एक मिश्र धातु है। और पीतल के घटक है तांबा तथा जस्ता। तांबा तथा जस्ता, तो लिखिए C U plus Z N. क्या है, C U plus Z N. तो तांबा प्लस जस्ता से मिलकर क्या बना रहता है, पीतल बना होता है। अब आता है हमारा अगला कांसा। अगला क्या होता है, कांसा। कांसे के क्या बनाए जाते हैं, सिक्के, मंदिरों की घंटियां और पुराने जमाने में बर्तन। अगर आपने देखे हो तो वह कांसे के बनाए जाते हैं, कांसे के। ठीक है, तो लिखिए। अब कांसा में क्या है, कांसे में भी तांबा है, लेकिन वहां पे क्या था, जस्ता। यहाँ क्या है, टिन। यहाँ क्या है, टिन। तो लिखिए C U plus S N, C U plus S N. तो दोनों बातें क्लियर हो चुकी है, जल्दी बताइए। तो पहला अपन ने पढ़ा पीतल, तांबा प्लस जस्ता, फिर अपन ने पढ़ा कांसा, तांबा प्लस टिन। यहाँ तक के पॉइंट क्लियर हो चुके हैं। अब बात करेंगे अपन स्टेनलेस स्टील। स्टेनलेस स्टील, ठीक है, स्टेनलेस स्टील के घटक है chromium plus nickel. Very very important है, इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे। स्टील धातु, स्टील धातु होती है, स्टील के बर्तन वह क्या क्या होते हैं, लोहा प्लस कार्बन का मिश्रण होता है। लोहा प्लस कार्बन का मिश्रण होता है, लोहा प्लस कार्बन का मिश्रण होता है। डच धातु, डच मेटल भी बोला जाता है इसको। डच धातु का घटक है तांबा प्लस जस्ता, तांबा प्लस जस्ता, डच धातु अर्थात डच मेटल। ठीक है, अब आता है बेल मेटल। बेल मेटल का होता है तांबा प्लस टिन, तांबा प्लस टिन। समझ चुके हैं आप, यहाँ से आपने क्या क्या पढ़ा, बेल मेटल और डच मेटल, दोनों बातें क्लियर हो चुकी होगी। आइए आगे बढ़ते हैं।
घन धातु, घन धातु में आता है हमारा तांबा, टिन प्लस जस्ता, तांबा, टिन तथा जस्ता। यह किस, यह क्या होते हैं? गन मेटल। तो लिखिए C U plus Z N plus S N, ठीक है। यह तीनों क्या है? गन मेटल के मिश्र धातु में मिली हुई चीजें हैं। कॉपर हो गया, टिन हो गया और जस्ता हो गया। कॉपर हो गया, तांबा, टिन, जस्ता, तांबा, टिन, जस्ता। अब आता है German silver. German silver very very important है, इस बात का आप लोग ध्यान रखेंगे। German silver very very important है, German silver very very important है। तो ये हो गया copper zinc plus nickel, copper zinc plus nickel, तांबा, जस्ता तथा निकल, ठीक है। अब आता है टांका, शोल्डर के घटक है, तो यहाँ से आपसे एग्जाम में शोल्डर पूछा जाता है। टिन प्लस सीसा, टिन प्लस सीसा किसके घटक है? शोल्डर के। मोनल मेटल, मोनल मेटल में लिखिए आप तांबा लोहा प्लस निकल, तांबा लोहा प्लस निकल। तो यहाँ तक के पॉइंट क्लियर हो चुके हैं, जल्दी बताइए, यहाँ तक के पॉइंट क्लियर हो चुके हैं। आइए आगे बढ़ते हैं अपन। मुद्रा धातु, मुद्रा धातु सबसे इंपॉर्टेंट सवाल जो अभी तक अपन पढ़ने जा रहे हैं और जहाँ से आपसे अधिकतर बार सवाल पूछा जाता है। तो लिखिए मुद्रा धातु कौन कौन सी है? तांबा, टिन तथा फास्फोरस, तांबा, टिन तथा फास्फोरस। तो इसमें देखो यहाँ पे जो फास्फोरस आता है ना, सब यहाँ कंफ्यूज होते हैं, तो आपको ध्यान रखना है मुद्रा धातु के घटक हैं कौन कौन से हैं? तांबा है, टिन है और फास्फोरस है। यहाँ तक के पॉइंट क्लियर हो चुके हैं। कृत्रिम सोना, कृत्रिम सोना में तांबा प्लस एल्यूमिनियम है। क्या है? तांबा प्लस एल्यूमिनियम है। शोल्डर के घटक हैं, आपको बता दिया गया है लेड तथा टिन, क्योंकि आपसे शोल्डर ही पूछा जाता है। शोल्डर के घटक कौन कौन से हो गए? लेड तथा टिन। डुरेलुमिन, डुरेलुमिन के घटक कौन कौन से हैं? एल्यूमिनियम प्लस तांबा, एल्यूमिनियम प्लस तांबा। रोल्ड गोल्ड के कॉपर प्लस एल्यूमिनियम, ठीक है। बुट्स धातु के घटक हैं सीसा, बिस्मुथ, टिन प्लस कैडमियम, यह भी आपको याद होना चाहिए, इसका नाम याद रखें। अब आता है हमारा अगला नाइक्रोम के गठन है। नाइक्रोम, नाइक्रोम आपको आसानी से याद हो सकता है नाइक्रोम, क्योंकि आपको नाम से याद हो जाएगा। देखो कैसे, न से निकिल, फिर आपको लोहा याद रखना है, कैसे क्रोमियम हो जाएगा और मैं से मैग्नीज हो जाएगा। तो यहाँ से आपकी ये चीज़ें क्लियर हो चुकी है। एक चीज़ आपको ज़्यादा इसमें याद रखनी है, वह क्या है? लोहा। क्या है? लोहा। जंगरोधी इस्पात के घटक हैं लोहा, क्रोमियम, निकल और कार्बन। लोहा, क्रोमियम, निकल और कार्बन। लिखिए आप। अमलगम, पारे के मिश्र धातु को अमलगम कहते हैं। एक शब्द याद आप याद रखना, यह आपसे हमेशा पूछा जाता है हर एग्जाम में।
अमलगम क्या है इसका? अमलगम। पारे के मिश्र धातु को अमलगम कहा जाता है। पारे के मिश्र धातु को अमलगम कहा जाता है। तो यह है हमारा मिश्र धातु का आज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक। ऐसे चैनल को आपको प्यार देना है और सेशन को रिवाइज करना है। एक नहीं, दो बार नहीं, तीन तीन, चार चार बार आप इसको पढ़ें, रिवाइज करें। छोटा सा सेशन रहता है लेकिन जानकारी भरपूर। ऐसे प्यार देते रहिए, लाइक शेयर कमेंट, और चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकन को प्रेस करें। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार।